आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे, जानेंगे, समझेंगे कि dream11 app पर एक बैंक अकाउंट को kitne dream11 account पर ऐड कर सकते हो, verify kar sakte हो, उसके बारे में जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। यानी कि आप जो है अपने एक bank account ko kitne dream11 account par verify kar sakte हो, ऐड कर सकते हो, उसके बारे में जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। बहुत लोग को इसके बारे में पता भी नहीं है, जानकारी भी नहीं है। बहुत लोग कन्फ्यूजन में रहते हैं कि अपने एक bank account ko kitne dream11 account पर ऐड कर सकते हैं, उसके बारे में बहुत लोगों को जानकारी भी नहीं है। तो यदि आप dream11 app यूज़ करते हो, उसमें टीम बनाते हो, यानी कि dream11 app के यूज़र हो, तो आपको इसके बारे में जानकारी होना चाहिए, इसके बारे में जानना चाहिए। तो यदि आप जानना चाहते हो, समझना चाहते हो, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए, शुरू से अंत तक देखिए, ताकि आपको पूरा पूरी समझ में आ जाएगा, इसके बारे में समझ जाओगे, जान जाओगे। तो अभी मैं आपको सीधे लेके जाऊंगा dream11 app के अंदर में और वहीं पे बताऊंगा, दिखाऊंगा कि dream11 app इसके बारे में क्या बोलता है, क्या कहता है। मैं अपने से कुछ नहीं बोलूँगा आपको, आप इसमें बिलीव नहीं करोगे। इसीलिए अभी मैं आपको सीधे लेके जाऊंगा ऐप के अंदर में और वहाँ पे क्या बोलता है dream11 app, उसको देखेंगे। ओके, तो चलिए ज़्यादा देरी ना करते हुए सीधे चलते हैं dream11 app के अंदर में और वहीं पे बात करते हैं। चलिए चलें। तो यहाँ पे देखिए dream11 app open कर लेने के बाद आपको कहाँ पे जाना है, आपको जाना है फर्स्ट अपने प्रोफाइल सेक्शन में, कोना में, यहाँ आपको क्लिक करना है। ठीक है, चलिए मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको इस प्रकार से खुल जाएगा ये वाला सेक्शन। तो यहाँ पे देखिए आपको सीधे जाना है, यहाँ पे हेल्प एंड सपोर्ट सेक्शन में यहाँ चलते हैं, यहीं पता चलने वाला है। हम लोग यहीं पूछेंगे कि अपने एक bank account ko kitne dream11 account par verify kar sakte hain, ऐड कर सकते हैं, उसके बारे में यहीं पे जानकारी मिलेगा हम लोग को। ओके, तो चलिए चलते हैं सिंपली इसके अंदर में हेल्प एंड सपोर्ट सेक्शन में। देखिए मैं क्लिक किया, उसके बाद देखिए आपको नीचे में देखिए इधर लिखा हुआ है चैट विथ अस बोलता है, आपको यहाँ सिंपल जाना है। ठीक है, चलिए इसे में मैं क्लिक करता हूँ। तो क्लिक करने के बाद देखते हैं फिर से नया पेज खुल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो यह देखिए खुल चुका है। तो यहाँ पे देखिए आपको क्या लिखना है। यदि आप डायरेक्टली पूछोगे dream11 से कि एक bank account ko kitne dream11 account पर verify kar sakte hain, इसके बारे में आप यहाँ पूछो डायरेक्टली तो आपको यहाँ पे जवाब नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे हम लोग घुमा के पूछने वाले हैं इससे क्वेश्चन। ओके, तो देखिए सिंपली आपको यहाँ पे क्या लिखना है। तो चलिए मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ। इधर देखिए नीचे में लिखा हुआ है type in Hindi and English, दोनों में से आप किसी भी टाइप कर सकते हो, हिंदी या फिर इंग्लिश। तो फिलहाल मैं यहाँ पे इंग्लिश से टाइप करूँगा। ठीक है, मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ, चलिए bank account change करता हूँ। बस सिंपली ये वर्ड लिखते हैं bank account change. फिर चलिए इसे मैं सेंड करता हूँ, सेंड। देखते हैं दोस्त क्या रिप्लाई आता है। तो देख सकते हो यहाँ पे दो रिप्लाई आया है। पहला तो ये वाला है, किस प्रकार चेंज कर सकते हो इसके बारे में दिया गया है, जो कि बहुत ही सिंपल है। उसके बाद देखिए नीचे में लिखा हुआ है I want to know more. तो सिंपली चलिए यहाँ पे क्लिक करते हैं, यही पता चलेगा, ठीक है। चलिए यहाँ मैं क्लिक करता हूँ, I want to know more. चलिए मैं यहाँ पे सिंपली क्लिक करता हूँ। देखिए मैं क्लिक किया, क्लिक करने के बाद देखिए उधर से फिर से एक रिप्लाई आ गया है। यहाँ पे देखिए बहुत लंबा चौड़ा लिखा गया है, जो कि सब पॉइंट इंपॉर्टेंट है। यदि आप पूरा चाहते हो इसे पढ़ने के लिए तो आप इसे स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हो या फिर वीडियो को रोक करके देख सकते हो, या फिर आप अपने dream11 app के अंदर में जाके खुद से यहाँ पे पढ़ सकते हो। मैं यहाँ पे सब पॉइंट को यहाँ पे डिस्कस नहीं करूँगा, नहीं बताऊँगा, क्योंकि इन सब पॉइंट के बारे में मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ किसी दूसरे वीडियोस में। ओके, तो ये बात को ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे देखिए जो बात हम लोग जानने के लिए आए हैं, जिसे हम लोग समझने के लिए आए हैं, dream11 क्या बोलता है उसके बारे में, यानी कि एक बैंक अकाउंट को कितने dream11 account पर verify कर सकते हैं उसके बारे में जानने के लिए आए हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ देखिए सिंपली लिखा हुआ है, कौन सा ऑप्शन में देखिए, पहला, दूसरा, तीसरा। देखिए तीसरा ऑप्शन में दिया गया है। देखिए मैं इसे यहाँ पे घेरा मार रहा हूँ, ठीक है। यहाँ देखिए क्या बोलता है, वंस वेरीफाइड, एक बार जो वेरीफाइड हो चुका है, the same bank account can't be verified on any other dream11 account. देख सकते हो सिंपली क्लियरली यहाँ पे मेंशन किया गया है, दिया हुआ है कि एक बार आपका जो bank account verify हो चुका है, वह bank account, वह सेम bank account जिसे आप verify किए हो अपने dream11 account पर, उस bank account को आप जो है किसी दूसरे, कोई अन्य, कोई अदर्स dream11 account पर verify नहीं कर सकते हो। यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है, क्लियर मेंशन किया गया है, देख सकते हो ना। जिस प्रकार से आपको पता होगा कि आप जो है अपने dream11 account पर अपने एक पैन कार्ड को, यानी कि आपके नाम पर एक पैन कार्ड होगा जो कि हर एक व्यक्ति के नाम पर एक ही होता है, तो उस पैन कार्ड को अपने dream11 account पर एक बार verify कर लिए तो आप उसे किसी दूसरे अकाउंट पर या फिर किसी दूसरे के अकाउंट पर भी verify नहीं कर सकते हो, ये आपको पता होगा। तो उसी प्रकार से यहाँ पे भी इसके बारे में भी, यानी कि अपने bank account को यदि आप एक बार उसे verify कर लिए हो अपने अकाउंट पर, तो आप उसे दोबारा किसी दूसरे अकाउंट पर, dream11 account पर verify नहीं कर सकते हो। ये क्लियर बात है, सिंपल सी बात है, इसमें ज़्यादा सोचने वाली बात भी नहीं है, ज़्यादा समझने वाली बात भी नहीं है। बस सिंपल सी बात यही है कि एक बार आप यूज़ कर लिए हो, verify कर लिए हो अपने bank account को अपने अकाउंट पर, तो दोबारा किसी दूसरे dream11 account पर verify नहीं कर सकते हो, बस यही बात है। ओके, तो चलिए उम्मीद करता हूं कि आपको जो है पूरा पूरी समझ में आ गया होगा, जान गए होंगे, समझ गए होंगे कि अपने एक bank account को कितने dream11 account पर verify कर सकते हैं, इसके बारे में समझ में आ गया होगा, जान गए होंगे, उम्मीद करता हूँ। लेकिन फिर भी आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है इससे संबंधित, dream11 से संबंधित, तो आप जो मुझे निसंदेह कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं आपके कमेंट का जरूर रिप्लाई करूंगा, तो ये बात को भी ध्यान रखिएगा। ओके, तो चलिए वीडियो हेल्पफुल लगा हो, पसंद आया हो तो वीडियो जरूर लाइक कर देना, और यदि आप नए हो मेरे चैनल में तो मेरे चैनल जरूर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं इसी तरह का हेल्पफुल वीडियो इस चैनल में हमेशा लाते रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय जय, बाय बाय।